If you are individual businessman, then this video is for you. So ladies and gentlemen, let's talk about key areas to focus on uh, to be a successful businessman. <clears throat> जैसे कि आप सब समझ सकते हो, अगर आप इंडिविजुअली business रन करते हो तो आपके लिए ये वीडियो है। और की एरियाज़ कौन कौन से हैं जिस पर हमें काम करना चाहिए ऑन ए रेगुलर बेसिस। सबसे पहली चीज़ है evolve. Evolve का मतलब होता है हमेशा अपने आप को मार्केट के हिसाब से चेंज करना, मार्केट के हिसाब से evolve करना, मार्केट के हिसाब से चलना। जैसे कि आप कोई प्रोडक्ट सेल कर रहे हो या फिर आप कुछ कुछ जो जो भी आप काम करते हो, सर्विसेज में हो, प्रोडक्ट में हो, एनीथिंग, तो उसकी नई नई टेक्नोलॉजीज़ मार्केट में आती रहती है। उसके द्वारा, उसके बेसिस पे आपने आप को evolve करना, learn new technologies, new skill, new thing according to market. तो मार्केट के हिसाब से अपने आप को evolve करना है, पहली चीज़ तो ये हो गई। सेकेंड चीज़ है productivity. सब अगर आप इंडिविजुअल हो तो आप पहले ये देखिए आपका focus टाइम कौन सा है। सबका अलग अलग focus टाइम होता है। Focus टाइम का माने ये होता है कि कुछ लोग सुबह में बहुत अच्छे से प्रोडक्टिव रहते हैं और कुछ लोग शाम में बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव रहते हैं और कुछ लोग रात के तीन बजे बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव रहते हैं। तो ये आपके काम पर डिपेंड करता है कि आपकी जैसे कि कोई भी क्रिएटिव काम हो तो रात को तीन बजे आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव, आपका माइंड क्रिएटिवली काम करता है, तो आपका वो focus टाइम है। तो उस focus टाइम को आप फाइंड करिए और उस focus टाइम में जितना मैक्सिमम हो सके बड़े बड़े जो प्रॉब्लम्स है उसको टैकल करिए। Work on time management, time management पे काम करिए, टाइम कैसे मैनेज करना है। देखिए एक ही सिंपल रूल है, आप पेन एंड पेंसिल लीजिए, बैठिए, अपने टाइम को पूरा शेड्यूल करिए और मैनेज करिए। एनालाइज योर productivity, आप डेली बेसिस पे अपनी productivity एनालाइज करिए, फिर वीकली बेसिस पे करिए और फिर मंथली बेसिस पे। इस पे क्या होगा कि आप कहीं भटकोगे नहीं, आपको पूरी पिक्चर आपके सामने क्लियर रहेगी। तो दो चीज़ें, पहली चीज़ है evolve, दूसरी चीज़ है productivity, थर्ड चीज़ है sales. अगर आप इंडिविजुअल Businessman हैं, अगर आपको सेल करना है तो आपको पहले तो ये समझना होगा कि किस तरीके से सेल करना है, सेल किस तरीके से की जाती है। तो आपको सब कुछ पता होना चाहिए अपने प्रोडक्ट के बारे में और उसके बाद आपको ये लर्न करना होगा, ये सीखना होगा कि सेल कैसे करते हैं, ऑफर्स कैसे देते हैं, how to increase sales, acquire feedback from client. मतलब क्लाइंट से फीडबैक लीजिए कि प्रोडक्ट के ऊपर फीडबैक लीजिए, तो आपको ये पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि आपका प्रोडक्ट किस तरीके से आपको सेल करना है। फोर्थ चीज़ है marketing. Marketing देखिए कैसा होता है कि अब marketing ऐसी है, बहुत marketing तो इतनी वास्ट हो चुकी है, तो आप पहले बैठिए, अपने प्रोडक्ट को लीजिए या अपने सर्विसेज को लीजिए और उसके बारे में पूरी रिसर्च करने के बाद एक डिफरेंट marketing स्ट्रेटजीज़ बनाइए कि भाई ये मंथ में ये marketing स्ट्रेटजीज़ होगी, ये साल के लिए ये marketing स्ट्रेटजीज़ होगी, रेनी डेज़ के लिए ये होगा, विंटर डेज़ के लिए ये होगा और समर डेज़ के लिए ये होगा। तो डिफरेंट स्ट्रेटजीज़ आपके ऐसे हाथ में होनी चाहिए कि कभी ऊपर नीचे कुछ हुआ तो ये marketing स्ट्रेटजी यूज़ करके आप अपना सेल बढ़ा सको। अल्टीमेट पॉइंट यही है कि आप सेल बढ़ाओ, पैसे कमाओ। <laughs> एज ए Businessman. तो और ये भी है कि आप अपने क्लाइंट का दिल जीतिए, क्लाइंट को सही टाइम पे सर्विसेज प्रोवाइड करिए, सही टाइम पे प्रोडक्ट प्रोवाइड करिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। Learn how to give offers on your product, ये सब आपको सीखना पड़ेगा, अपने आप को उस काबिल बनाना पड़ेगा कि आपको सब marketing, अगर आप इंडिविजुअल, मैं ऑर्गेनाइजेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इंडिविजुअल Businessman की बात कर रहा हूँ, तो इंडिविजुअल Businessman को क्या कहते हैं उसे, ऑलराउंडर होना बहुत ज़रूरी है। Learn how to attract client using marketing tools और learn about online and offline marketing tools. आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन marketing टूल्स के बारे में पता होना चाहिए। ये आप सब, ये सब चीज़ें आपको सीखनी पड़ेगी एक successfulbusinessman होने के लिए। तो key areas to focus on चार चीज़ें हैं। पहले है evolve, productivity, sales, marketing. ये चार चीज़ों पे आप काम करिए, आप बहुत ज़्यादा तरक्की करेंगे। सो, अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share and subscribe. This is Shahnawaz on ChaltaPhirtaRadio.